गैस सिलेंडर के दामों में भारी गिरावट आई है। केंद्र की मोदी सरकार ने आम जनता को बड़ी राहत दी है। बता दें कि गैस सिलेंडर 170 रुपए सस्ता हुआ है। जी हां, हाल ही में एलपीजी सिलेंडर के दाम बानवे रुपए कम हुए थे, लेकिन अब इस नए महीने में नया रेट जारी हो गया है। सरकार ने मार्च में कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में 350 रुपए की बढ़ोतरी की थी, तो वहीं डोमेस्टिक गैस के दाम भी 50 रुपए बढ़ाए गए थे। लेकिन अब जो खबर सामने आई है वो राहत भरी है। एलपीजी सिलेंडर के दाम कम किए गए हैं। आपको बता दें कि करीब 170 रुपए की कटौती हुई है। पूरी जानकारी आगे की रिपोर्ट में आपको हम देंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ Vandana Pandey।
Dream palace marriage hall. अब अगर पटना में आपको किसी की शादी, सालगिरह, रोका, एंगेजमेंट, बर्थडे पार्टी या फिर कोई भी खास दिन को यादगार बनाना है, आयोजन के लिए आप ड्रीम पैलेस में बुकिंग करें, जो कि स्थित है सगुना मोड़ हाईटेक हॉस्पिटल के पास। साथ ही ड्रीम पैलेस लेकर आया है एक बम्पर ऑफर, जिसके तहत आपको सिर्फ खाने के प्लेट का पैसा देना होगा और हॉल का किराया बिल्कुल मुफ्त। अन्य जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें और लिमिटेड ऑफर का आनंद उठाएं। नियम और शर्तें लागू।
मई महीने की शुरुआत हुई है, ऐसे में हर महीने गैस सिलेंडर के दामों में होने वाले बदलाव की संभावना इस महीने भी थी। अब जाकर खबर सामने आई है कि 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के दाम कम किए गए हैं। कीमत में 170 रुपए की कटौती हुई है। इस कटौती के बाद पटना की अगर हम बात करें तो सर पटना में 19 किलोग्राम के जो कमर्शियल सिलेंडर होते हैं उसके दाम एक सौ इकहत्तर दशमलव पाँच शून्य रुपए कम हो गए हैं। हालांकि घरेलू रसोई गैस के दामों में कोई बदलाव इस महीने भी नहीं किया गया है। पिछले महीने की अगर हम बात करें तो उस समय भी लोगों को ये आस थी कि जो गैस सिलेंडर के दाम हैं वो नहीं बढ़ेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं था। पिछले महीने में जो गैस सिलेंडर के दाम में बढ़ोतरी हुई थी उसको देखते हुए ये कयास लगाए जा रहे थे कि मई महीने में गैस सिलेंडर के दाम नहीं बदलेंगे। लेकिन अब कमर्शियल गैस सिलेंडर लेने वालों के लिए खुशखबरी है और वो ये है कि आपको एक सौ सत्तर रुपये कम गैस के लिए जो पैसे हैं वो देने होंगे। आपको हम बता दें कि तेल कंपनियां हर महीने की पहली तारीख को पेट्रोल, डीजल, गैस सिलेंडर के दाम में बदलाव करती हैं और ज़्यादातर ये बदलाव कमर्शियल गैस सिलेंडर में देखा जाता है। लेकिन मार्च महीने की पहली तारीख को कमर्शियल और डोमेस्टिक गैस के दाम में जो वृद्धि हुई थी, कमर्शियल सिलेंडर के दामों में एक तीन सौ पचास रुपए का इजाफा किया गया था, तो वहीं घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में पचास रुपए की वृद्धि देखने को मिली थी। पिछले एक साल का अगर डेटा अगर हम उठाकर देखें तो घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में करीब दो सौ रुपए का इजाफा हुआ है। आखिरी बदलाव 6 जुलाई 2022 को किया गया था। साल 2022 की मार्च महीने में डोमेस्टिक गैस सिलेंडर की जो दाम है वो पचास रुपए बढ़े थे। वहीं मई और जुलाई महीने में भी 2022 में 50-50 रुपए का इजाफा किया गया था। इस तरीके से कई बार जो एलपीजी सिलेंडर है उनके दाम बढ़ाए गए हैं। कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम आए दिन बढ़ते रहते हैं। इस बार डोमेस्टिक के दाम भी बढ़ाए गए थे। पचास और तीन सौ पचास रुपए के इजाफे के बाद खासकर होटल और रेस्टोरेंट जाने वाली लोगों के पॉकेट मनी पर इसका असर देखने को मिल रहा था। घरेलू गैस के दाम बढ़ने से गृहिणी का बजट भी बिगड़ा है, लेकिन अब एक सौ सत्तर रुपए की कटौती कमर्शियल गैस सिलेंडर पर हो गई है। डोमेस्टिक गैस सिलेंडर के दाम में अभी भी कोई कमी देखने को नहीं मिली है, यानी कि जो बढ़ोतरी हुई थी उसमें अभी भी कोई दाम में कटौती नहीं की गई है। उपभोक्ताओं का कहना है कि दिन ब दिन सरकार सब्सिडी भी घटा रही है, जिससे कि आम जनता में नाराजगी देखने को मिल रही है। पिछले चार सालों में सरकार के द्वारा दी गई एलपीजी पर सब्सिडी के आंकड़ों से पता चलता है कि ये दो हज़ार अठारह उन्नीस में सैंतीस हजार दो सौ नौ करोड़ रुपए थी, जो कि दो हजार उन्नीस बीस में घटकर चौबीस हजार एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए हो गई और साल दो हजार बीस इक्कीस में ग्यारह हजार आठ सौ छियानवे करोड़ रुपए और दो हजार इक्कीस बाईस की अगर हम बात करें तो दो हजार करोड़ रुपए अब ये सब्सिडी रह गई है। एक तरफ सब्सिडी को घटाया जा रहा है, कम किया जा रहा है, दूसरी ओर डोमेस्टिक गैस के दाम भी बढ़ाए जा रहे हैं, उसमें कोई कटौती नहीं देखने को मिलती है। लेकिन अब बिहार में जो कमर्शियल गैस सिलेंडर हैं उसके दाम घटाए गए हैं। एक सौ इकहत्तर रुपए की जो वो वृद्धि है उसको कम की गई है। बाकी आपको हम बता दें कि अब बिहार में जल्द ही पीएनजी यानी कि पाइप नेचुरल गैस की शुरुआत भी होने जा रही है, जिसके बाद गैस के दामों में काफी ज्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है, ये कयास लगाए जा रहे हैं। बिहार के भागलपुर जिले के लोगों को भी ये सुविधा जल्द प्रदान की जाएगी। आपको हमने बताया भी था कि किस तरीके से घर घर ये पाइप नेचुरल गैस को पहुंचाया जा रहा है और दो सीएनजी स्टेशन भी अगले महीने से शुरू कर दिया जाएगा। बाकी आपको बता दें कि फिलहाल सिर्फ कमर्शियल गैस सिलेंडर पर ये जो कटौती है वो हुई है, एक सौ सत्तर रुपए गैस सिलेंडर पर कम किए गए हैं। डोमेस्टिक गैस सिलेंडर पे अभी भी कोई कटौती की खबर सामने नहीं आई है। इससे जुड़ी कोई नई जानकारी सामने आती है तो आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप इस पूरी जानकारी को लेकर अपनी राय, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।